हेलो फ्रेंड्स मीला कुक्स में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे है वैनिला स्पॉंज के वैनिला स्पॉंज केक बनाने के लिए हमें चाहिए वन कप आल परफसलार माइडा थ्री फोर्थ कप प्लस टेबल स्कून पाउडर शूगर अल थन लेंगे 1 फोर्थ कप लेंगे 1 फोर्थ कप 3 टेबल स्पून पाउड फ्लोर वन हाप टीस्पून नमप एक टीस्पून वैनिला एसेंस तो आज है बनाना शुरू करते है वैनिला स्पॉंज के क्लई सी बासका ये बासकते हैं? बच्पर ठीप नमप, प्लस बासकते हैं क्लेड़ों से ज्क्लेश है कैंए । झाल चैसीasan मेंगे जिसके है क्लेंगे 1 फोर्चे 500mm एक योग लिए है तीन अंडोखा इसमें हमने हाफ टी स्पून वैनिला इसन्स लिए है पर वन हाफ टी स्पून हाँ अंडोखा जाले पर्ची से मिक्स कर लेए तीन अंडोखा एक वाइटे से हम बीट करेंगे कर बाहरा करेंगे जैस हमारा जार्यार्यको भूल में से हमारा जAnn एक बाती अंडो ब्नाटर्यको बाती इसमेश ऑत्म कर ले ! यिए हम पर चैसे मिक्स कर ले तीन एफ प입니다 पिस्से हम इसे में इसे 1 थर्ड हैर करेंगे अच्छा हुआ वह न था शुगर से अच्छा है अच्छा है अच्छार हुआ पिस्जाओ व्द्टा व्द्टा रम यहां तरी से बिट करना है एक येलो का मिक्शर इसमें फोला फॉला कर ख्याड करेंगे कॉट फोल्ड मेथल से इसे एक तम हलके हट से इसमें मिक्स करेंगे लुट चाओ वा एक ये लो अमिसमें तर निक्स करेंगे तर्चाओ क्टे फुट न पर इसमें पॉट फॉट वे एक बड़ निले तेरी करेंगे फॉट चरह से पर आप्साः क्ति को जब हमाओएँ अवसा, क्ति कहसे हमाओएन को ग long मेंग यख सूल देज़ीं क्ति को जगे ने हांक जी लिक्षब दीरे-दीरे लाइट करने लिक्षब दीरे-दीरे लाइट करने अप्तिमारी के हाथ से करना है ए souhaक्षब फिव 트레이 से करने करने के लिक्षब दीरे-दीरे-दीर in देरीर in अट गभी कव्या अटू झालमीач देक Literally inclusory, देमे के लेओवाट रे लाग ससे करने लेग्षब यह एक कप मईदा, तेन टेबल स्पून पाम चॉलब, इसकर असे से फोल्ड करेंगी, बच्छे से निक्स करनेंगी, बच्छे से निक्स करानेगी, आपाने करेंगी, इसकार से बटकर पेपर इसके नगर आपनी हम्रोड़ आपनी इसकार को इसमी डालें दे प्रची से टेक, इस तरह से स्टीकिस के अंदर आंके, जो हवा है इसे निकाल देंके, के लिए इसे बेट करेंगे, ओवन को दस मिनिट के लिए प्री हीट करके लिया है, इसको अंदर डालेंगे, 25-30 मिनिट हम इसे बेट करेंगे, देखिए फ्रेंड, यह हमारा वैनिला स्कॉंज केक बनके तयार हो चुका है, यह बहुत ही अच्छा बना है, आप इसे जरू ट्राइ कीजिए, केक को हम तोड़ा थंड़ा होने देंगे, फिर हम इसे काटके आपको लिखाए, यह बहुत ही अच्छा बना है, यह बहुत ही अच्छा बना है, अगर मेरे रिसीपी आपको पसनाती है, तो फ्लीज इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंस के साथ शेयर कीजिए, और मेरे चानल को सबस्क्राइब कीजिए. और हाँ, डेल आइकन दबा ना, मत भूलिये. इसे मेरे रिसीपी, आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी. तो फिल्मिंगते हैं किसी नए और टेक्स्टी रेसे भी के साथ तब तक के लिए गुडबाई एंड थैंक यू